एक तरफ दतिया में भीषण गर्मी और लू का प्रकोप जारी है। यहाँ तापमान 45 डिग्री के आसपास है। दिन के समय में सड़कों पर सन्नाटा छाया रहता है। झुलसा देने वाली गर्मी में लोग घरों से बाहर निकलने में परहेज की कोशिश करते हैं। वहीं इस भीषण गर्मी में भी एक तपस्वी अग्नि तप कर रहे हैं। दतिया के हनुमानगढ़ी चेतन आश्रम मंदिर में मानव कल्याण के लिए एक तपस्वी पिछले कई दिनों से तपस्या में लीन है। अग्नि तपस्या में लीन संत का नाम ओम प्रकाश श्रीवास्तव है। संत स्वामी रामानंद जी ने बताया कि आश्रम के चैतन्य दास जी महाराज के शिष्य हैं। आश्रम में कई वर्षों से हठ तपस्या होती चली आ रही है। इस परंपरा को वह आगे बढ़ा रहे हैं। उन्होंने बताया कि अग्नि तपस्या वह पिछले 6 सालों से करते आ रहे हैं। भीषण गर्मी में रोजाना दोपहर में अपने चारों तरफ आग जलाकर कई घंटे तपस्या करते हैं। यह तपस्या लगभग 41 दिन चलती है और गंगा दशहरा के दिन संपन्न होती है। वहीं संत के दर्शन के लिए भी लोग पहुंच रहे हैं।
90 से।
किस उद्देश्य को लेकर कर रहे हैं, क्या उद्देश्य है?
जन कल्याण।
जन कल्याण के लिए कर रहे हैं आप लोग। कब से कर रहे हैं और कितने समय बैठते हैं और कितने दिन की ये तपस्या जो है रहती है?
40 दिन की रहती है, 12 से 2।
और कब समाप्त होती है?
2 बजे। 40 दिन की गंगा दशहरा को हो जाए, बाकी 40 दिन पहले शुरू हो जाए।
श्री चेतन दास महाराज जी तपस्या यहाँ करते थे। पूस में जलधारा करते थे। पूस माघ 2 महीना जलधारा होती थी और जेठ बैसाख में जो है अग्नि तपस्या होती है। 4 कुंडी 125 कंडा लगा करके बीच में बैठ के अग्नि तपस्या। निर्जला एकादशी तक ये तपस्या चालू रहती है। निर्जला एकादशी के बाद पूर्णाहुति हो जाती है। उसके बाद हम लोग इस अग्नि तपस्या का भंडारा कर देते हैं।
किस परंपरा से आती है जी और क्या इसका
ये उदासी परंपरा है, उदासी परंपरा से आती है। हमारे उदासी संप्रदाय जो है पूरे भारत में फैला हुआ है। उदासी संप्रदाय में ये अखाड़ा जो हमारा जो है नया अखाड़ा है, इसमें तपस्या हमेशा चलती रहती है।
कितने दिन की टोटल ये होती है? कई लोग।
2 महीने की होती है जलधारा, 2 महीने या 2 महीने जो है कि अग्नि तपस्या।
धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं रायन पटवा। हम आप पहुँचे हैं हनुमानगढ़ी मंदिर। आज हम आपको ऐसे संत के दर्शन करा रहे हैं कि आप देख के हैरान रह जाएंगे। जहां एक और धूप चिलचिलाती धूप 45 डिग्री तापमान चला, जहां लोगों का घर से निकलना दो बार, वहां एक संत मानव कल्याण के लिए तपस्या कर रहा है। इसे हठ तपस्या बोलते हैं, कहा जाता है। यह तपस्या 41 दिन की होती है, जिसे गंगा दशहरा के दिन समाप्त किया जाता है। मैं दतिया से Rayan Patwa, voice of right.